बहुत पुरानी बात है, एक जंगल में एक शेर का बच्चा और एक बाघ का बच्चा रहते थे। दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। दोनों को ये समझ भी नहीं थी कि दोनों की प्रजाति अलग अलग है। धीरे धीरे बाघ और शेर के बच्चे बड़े होने लगे और उनकी दोस्ती भी गहरी होती गई। एक दिन दोनों बैठे हुए थे और उनमें चर्चा चली कि इस जंगल का सबसे शक्तिशाली जानवर कौन सा है, शेर या बाघ। शेर बोला, इस जंगल का सबसे शक्तिशाली जानवर मैं हूँ। जंगल के सारे जानवर मुझसे डरते हैं और प्रकृति ने उन्हें मेरे भोजन के लिए ही बनाया है। शेर की यह बात सुनकर बाघ बोला, नहीं नहीं, इस जंगल का सबसे शक्तिशाली और खूंखार जानवर मैं ही हूँ। जंगल का कोई भी जानवर मेरा मुकाबला नहीं कर सकता। इस तरह की बातें करते करते दोनों में लड़ाई हो गई। बाघ और शेर की यह लड़ाई दूर से एक ऊंट देख रहा था। ऊंट दोनों में समझौता कराने के उद्देश्य से उनके पास गया और बोला, बाघ और शेर, तुम ये लड़ाई क्यों कर रहे हो? इस लड़ाई से तुम दोनों का ही नुकसान है। ऊंट की यह बात सुनकर बाघ बोला, ऊंट तुम ही बताओ, हम दोनों में ज्यादा शक्तिशाली कौन है? बाघ की बात सुनकर ऊंट बोला, आप दोनों ही बहुत शक्तिशाली हो और आपके सामने जंगल का कोई भी जानवर नहीं ठहर सकता। लेकिन बाघ और शेर ऊंट की बात से सहमत नहीं हुए और शेर बोला, हाँ, ये तो हमें भी पता है, किंतु हम दोनों में से कौन ज्यादा शक्तिशाली है? शेर और बाघ की बात सुनकर ऊंट असमंजस में पड़ गया और बोला, इस जंगल में जब भी कोई विवाद अथवा संकट आता है तो उसका समाधान जंगल का सबसे बुजुर्ग गेंडा ही बतलाता है। क्यों ना हम उस गेंडा के पास चले और उसी से पूछें। ऊंट की यह बात बाघ और शेर को भी पसंद आई। वह तीनों मिलकर जंगल के सबसे बुजुर्ग गेंडा के पास पहुंचे और अपनी अपनी बात रखी। गेंडा ने बाघ और शेर की बात को बड़े ध्यान से सुना और गेंडा बोला, शेर और बाघ, तुम दोनों बचपन से ही बहुत अच्छे दोस्त हो। बचपन में तुम यह नहीं जानते थे कि तुम अलग अलग जाति के हो। तुम दोनों इसी कारण आपस में बड़े मेलजोल से रहते थे। जब शेर पर संकट आता था तो बाघ तुम उसकी मदद करते थे और जब बाघ पर संकट आता था तो शेर तुम उसकी मदद करते थे। गेंडा बाघ से बोला, बाघ, क्या तुम्हें ध्यान है एक बार जब जंगली कुत्तों और लकड़बग्घों के झुंड ने तुम्हें घेर लिया था और वो तुम्हें मारना चाहते थे, तब शेर ने अपनी जान जोखिम में डालकर तुम्हारी जान बचाई थी। बाघ ने गेंडा की बात में अपना सर हिलाया। फिर गेंडा शेर से बोला, शेर, क्या तुम्हें याद है जब शिकारियों ने तुम्हें अपने जाल में फंसा लिया था? तब बाघ ने शिकारियों पर हमला करके तुम्हारी रक्षा करती थी और तुम्हें जाल से मुक्त करवाया था। गेंडा की बात सुनकर शेर ने अपना सर नीचा कर लिया। गेंडा फिर बोला, अब तुम दोनों बड़े हो गए हो और अब जानने लगे हो कि तुम्हारी जाति अलग अलग है, इसलिए तुम ये झगड़ा कर रहे हो। ईश्वर ने बड़े सोच समझकर तुम्हारी प्रजाति अलग अलग बनाई है। तुम दोनों ही बहुत ज्यादा ताकतवर हो। कुछ गुणों में शेर ज्यादा अच्छा है तो कुछ में बाघ, इसी कारण तुम दोनों आपस में तुलना नहीं कर सकते। तुम दोनों को आपस में प्रेम भाव से रहना चाहिए। इसी में तुम दोनों की और इस जंगल की भलाई है। गेंडा द्वारा दी गई नसीहत शेर और बाघ को समझ में आ गई और दोनों ने झगड़ा बंद करके पुनः दोस्ती कर ली।
और अब दोनों अपने अहंकार को भूलकर साथ साथ रहने लगे। शिक्षा शेर और बाघ की कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि अहंकार में आकर लोग आपस में संबंध खराब कर लेते हैं, इसीलिए अपने अहंकार को दूर रखकर प्रेम पूर्वक रहना चाहिए, इसी में सबका भला है। चीता और बाघ की कहानी। दो। एक घने जंगल में एक चीता रहता था। चीता जंगल का राजा था। वह मजबूत, शक्तिशाली था। जंगल के सभी जानवर चीता से डरते थे। चीता को अपनी ताकत पर इतना घमंड था कि उसे लगता था कि उसे कोई हरा ही नहीं सकता। एक दिन पड़ोस के जंगल से एक बाघ भटकता हुआ चीता के जंगल में आया। इससे पहले चीता ने बाघ कभी नहीं देखा था। चीता को बाघ का इस तरह जंगल में आना पसंद नहीं आया। चीता ने बाघ को लड़ाई के लिए चुनौती दी। बाघ ने चुनौती स्वीकार कर ली और दोनों में लड़ाई शुरू हुई। चीता दहाड़ा और बाघ पर झपट पड़ा, लेकिन बाघ बहुत तेज और फुर्तीला था। उसने चीता के हमले को चकमा दिया और अपने शक्तिशाली जबड़ों से उस पर टूट पड़ा। चीता बाघ की ताकत और कौशल से दंग रह गया। चीता और बाघ की लड़ाई घंटों तक चली। अंत में बाघ की जीत हुई। चीता अपनी हार से दंग रह गया। पहली बार चीता को पता चला कि उससे भी ज्यादा मजबूत और शक्तिशाली कोई है। चीता ने अपनी हार मान ली और बाघ की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। बाघ ने भी चीता की दोस्ती स्वीकार कर ली। उस दिन से चीता और बाघ दोस्त बन गए और एक साथ जंगल पर राज करने लगे। उन्होंने एक दूसरे की ताकत और कमजोरियों का सम्मान करना सीखा और अपने राज्य की रक्षा के लिए मिलकर काम किया। जंगल के अन्य जानवरों ने भी चीता और बाघ दोनों का सम्मान करना और उनसे डरना सीखा। शिक्षा चीता और बाघ की कहानी हमें सिखाती है कि विनम्र होना, दूसरों का सम्मान करना और एक समान लक्ष्य के लिए मिलकर काम करने से सभी काम हो जाते हैं।